तो दोस्तों स्वागत हैं आपका फिलोसोफिकल वर्ल्ड टीवी पे दोस्तों फिलोसोफिकल वर्ल्ड की जो टीम है वो हम आज आचुके हैं जैपूर में और जैपूर के जो भी बेस्ट बेस्ट प्लेसे यह वह हम आप और हम साथ मिलके देखेंगे उसी गड़ी में आज हम आ चुके हैं यह जो पिछी आपको दिखे दे रहा है बिर्दा मंदिर वहीं पर तो हम और आप मिलके आराम से इस यह जो डेस्टिनेस हैं यह जो मंदिर है इसके आनन्द उठाते हैं दोस्तों जेपूर का बिड़ला मंदिर भारत में इस दीद अनेक बिड़ला मंदिरों में से एक हैं यह मंदिर अपने आप में अद्बुद है इस मंदिर का वास्तु सिल्फ देखकर आप अचंबित रह जाते हैं मंदिर का निर्मान भारत के मसूर उद्योगपती बिड़ला जी ने करवाया था इसलिए इस मंदिर को बिड़ला मंदिर कहा जाता है लेकिन इस मंदिर में लक्ष्मी और नारायन भगवान की परतिमा इस्तापित होने के कारण इस मंदिर को लक्ष्मी नारायन मंदिर भी कहा जाता है लक्ष्मी नारायन जी का ये मंदिर जेपूर की मसूर मोती डूंगरी पाहड पर इस्तित है कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्मान करने के लिए जेपूर के ततकाली महाराजा ने एक रुपे के टोकन में इस मंदिर को निर्मान करने के लिए जमीन का दान किया था सफेज संग मरमर के पत्थर से निर्मीत ये मंदिर अपने आप में अधबुद और दिव्य है जब आप इस मंदिर में लक्ष्मी नारायन जी के दर्शन करते हैं तो आपको एक गहन सांती का अनुवंग होता है जैपूर के बहुत से लोग इस मंदिर में दर्शन करने के लिए रोज आते रहते हैं इस मंदिर के गर्व गरे में बगवान नारायन और लक्षमी जी की पर्टिमा इस्तापित हैं। सपेज संग मर्मर से बनी ये पर्टिमा ये बहुती अद्बुत हैं। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करें। नए है आप हमारे चैनल फिलोसोपिकरव वर्ल्ट टीवी परे ?। फिलोसोपिकरव वर्ल्ट टीवी को सस्क्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं।